पाली सीखो भाग दो पाली सीखो एक में आपने जो वन वाला होती है यानि कि जो सद्ध होते हैं सारे सारे पाली के अंतरगत वो आपने सीखे यहाँ सबसे पहले सर आएंगे यानि सरा जिनको वौविल बोलते हैं बहुत सारे जो वौविल्स हैं उनको पाली के अंदर सरा बोलते हैं आएक को बोलते हैं सर सर को ही बाद की संस्कायद भासा में स्वर बोला जाता है यह पाली से ही लिया गया है सारी दुनिया में जितने भी जानवर होते हैं सरा जो होते हैं उनके बिना कोई अक्षर या सब्द बनना मुस्किल होता है या ये कहें कि उनके बिना कोई सद्द या सब्द का कोई मतलब होता नहीं है क्योंकि कम से कम ए सभी में आता है ये जो सर हैं इनकी एक फिक्स आवाज होती है जो सारी दुनिया के जितने जानवर या जितने मनुस्य हैं वो सब बोलते हैं और उनकी आवाज निकलती है ए, आ, ई, उ, ए, ओ ये जो आवाज है ये सारे बच्चे जो पैदा होने के बाद निकालते हैं और जितने जानवर हैं उनकी अधितर आवाज रम्भाने की इनी सरा में आती है कोई भी जानवर केखेगे में नहीं रमभाता वो A, I, O, O में रमभाता है और बच्चा भी जो पैदा होता है सुरू में इनी को दोराता है इसनी इनको सुर या सर कहते हैं सबसे पहले ये सद्द आते हैं इसमें जो सबसे पहला पाली के अंदर आता है जैसा कि सारी भासाओं में आता है वो A आता है A सारे सर का सरताज है यानि कि सुरूआत वहां से होती है और सारी भासाओं में जो A सर है उसका सबसे ज़्यादा उसके सब्द सारे सरों में होते हैं यानि जो सरों से आरंभ होते हुए सब्द बनते हैं पाली के अंदर अगर किसी सद से पहले ए लगा देते हैं तो इसका मतलब नहीं होता है इसमें जो आवाज आती है वो आती है नहीं जैसे कुसल, खेत, एखेत, गती, एगती, जानन, एजानन, नियमित, अनियमियत यह सब्दों जितने भी ए पहले लगा देंगे इसका मतलब होगा जैसे गती में ए गती किया तो गती माने चलना होता है और ए गती के माने इसकी जो चलना है वो रुक गया कोई चीज अगर नियमित है अगर उसको हम ए नियमित कर दें या ए नियमित कर दें तो वो उसके निगेटिव वर्थ में आ जाती है तो यहां जो उप सर के रूप में यानि कि अगर हम पहले लगा देते हैं सबसे पहले तो यहां पाली में जो पहला सर है यह उसका मतलब नहीं हो जाता है जो दुतिया सर है हमारा क्योंकि पठमा सर तो हमारा ए है और दुतिया सर सारी भासाओं में लगबग आ ही होता है ए के बाद आ आ आता है और आ जो सर है वो आप कह सकते हैं कि आ का जो शौट है वो ए होता है जैसे अकोस को बोलते हैं अक्रोस होता है संस्काइद भासा में और इसको simple भासा में aqos बोलते हैं पाली के अंदर अगर इसमें a लगा दें तो होटा है aqos होती aqos मतलब aqros हो गया तो ऐसे करके इसमें लगाने से a से सब्द का पूरा मतलब बदल जाता है जैसे गच्छती बोलते हैं पाली में गच्छती का मतलब जाता है और अगर आ पहले लगा देते हैं तो हो गया आ गच्छती, इसका मतलब आता है मतलब आ लगाने से उसका मतलब उल्टा हो जाता है अधिकतर केसों में ऐसा होता है, कुछ अबवाद भी होते हैं इसलिए आ इसका दूसरा स्वर है, जो ऐसे बना हुआ है मगर उसको अगर लंबा खीचेंगे, तो वो आ बन जाता है सारी भासाओं में ततिया सर है छोटी इ, छोटी इ ततिया सर है और जो चतुत है वो है बड़ी इ पंचमी यानि जो पंच अखर है, जो पांचमा अखर है सर का, वो है छोटा उ और चटा है यानि चट जो है वो है बड़ा उ ये सर हैं जो उ की और लंबे उ की आवाज देते हैं पाली में अगर आप देखेंगे ध्यान से तो औरत वाली जो दो मात्रा हैं वो नहीं होती यानि कि अगर आप औरत वाली आवाज देखेंगे लिखा होगा कहीं तो एक ही मात्रा होगी उसको औरत बोलते हैं या ओक बोलते हैं तो इस तरह से पाली के अंदर दो सब्दों की यानि दो मात्राओं का उपर जो दो मात्रा हैं उसका एक कहीं भी आपको नहीं दिखाई देगा मगर भी यह बोला जाता है लिखा नहीं जाता एक दो व्याकरण हमारे पास हैं व्याकरण का मतलब है कि जो व्याकर के करण बनता है उसको व्याकरण बोलते है एक है कच्चायन और दूसरी है मोगल लायन कच्चायन वाली जो व्याकरण है उसके अंदर 41 सारे सारे सद्ध यनि शब्द होते हैं सर और वेंजन मिलाके और मोगलान की जो व्याक्रण हैं उसमें 43 होते हैं दो बड़े हुए होते हैं जो दो बड़े हुए होते हैं वो सर से बड़े हुए हैं कच्चैन वाली व्याक्रण में एक ही ए होता है यानि कि एक मात्रा का ए होता है मेगर जो मुगल लैन है उसमें दो मात्रा का भी है जैसे बोलते है एथ जैसे बोलते है एकाकी एकाकी में एक ए के साथ आवाज आती है और एथ अगर बोलेंगे तो एथ में दो ए के साथ आवाज आती है इसलिए बाद में ऐसा माना गया क्योंकि आवाज अलग अलग आती है एथ के साथ में और एकाकी के साथ में इसलिए मोगल लेन ने इनको दो माना इसलिए इसको हम यहाँ साथमा और आठमा करके सर बोलते हैं यानि कि अगर हम कच्चैन की भासा में लेंगे तो साथ मा सर है और अगर हम मोगल लेन की भासा में लेंगे व्याक्रण में लेंगे तो यह साथ मार आठमा दो सर आते हैं ठीक ऐसे ही ओ के लिया जाता है जो ओ की मात्रा है वो ओक काक में और तरह से आती है और ओक में और तरह से आती है अगर हम ओक लिखते हैं तो दो मात्राओं वाला ओक सुनाई देता है और ओक काक लिखते हैं तो उसमें एक मात्रा का ओ दिखाई देता है इसलिए जो कच्चैन की व्यक्रण है उसके नुसार ये आठवा सर है और मोगल लैन की व्यक्रण के नुसार ये नौवा और दसवा स्वर है ये एक छोटा सा अंतर स्वर में आता है स्वर जो कच्चैन की व्यक्रण है उसमें आठ माने जाते हैं और जो मोगल लैन की व्यक्रण है उसमें दस माने जाते हैं मगर पूरी भासा में लिखे पाली में आठ ही जाते हैं पाली की पूरी की पूरी जितने भी सद्दावली है या जितना भी साहित है उसमें कहीं भी आपको ऊपर दो मात्राएं नहीं मिलेगी अगर दो मात्राएं कहीं पाली में मिलती है तो वो पाली नहीं है कुछ और है बेसक बोला जाए या बोलने में आता हो एक मातर दो मातरा है मगर लिखने में नहीं आती पुरानी भासाब जो पाली है उसके अंदर बिलकुल भी नहीं आती है ये एक major difference है आप इसको कभी भी कहीं भी चेक कर सकते हैं जैसे आधा रह नहीं आता आधा रह पुरे पारी प्राकर तक में कहीं भी आधा रह नहीं आता जो आधे रह आते हैं वो सब्द सारे बाहर के बाद में एड की हुए सब्द हैं धन्यवाद